किसी ने क्या खोग कहा है मुश्किलों से पीछा छुडाने के लिए बस एक ही रास्ता है पूरी ताकत के साथ उसका सामना करना नमस्कार दोस्तों मेरा नाम प्रेम टिकास पांडे है आज अपने चनल पर एक नई बेहतरीन मोटिवेस्टनल इस्टोरी ले करके आया हूं आज मुसीबत आपके सामने आये तो क्या करना चाहिए कुछ लोग उससे लड़ते हैं तो कुछ भागते हैं पर जीत उसी की होती है जो पूरी ताकत के साथ लगता है तो चलिए चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लिजिए और सुरते हैं आज की कहानी ज जंगल में घूम रहा था तभी एक बचली ने पूछा पीता जी क्या इस जंगल में ऐसी कोई चीज है जिससे डरने की जरूरत है बस सेरों से साधार रहना भैसा बोला हां मैंने भी सुना है कि सेर बड़े खतरनाक होते हैं अगर कभी मुझे सेर दिखाया तो मैं जितना हो सके उतनी तेजी से दौरता हुआ भाग जाओंगा बचड़ा बोला नहीं इससे दुरा तो तुम कुछ कर ही नहीं सकते भैसा बोला बचड़े को ये बात कुछ अजीब लगी वह बोला क्यों वह खतरनाक होते हैं मुझे मार सकते हैं तो भला मैं भाग कर अपनी जान क्यों न बचाओं मैं ऐसा समझाने लग अगर तुम भागोगे तो सेर तुम्हारा पीछा करें भागते समय वह तुम्हारी पीट पर आसा तो ऐसी इस्थिति मुझे क्या करना चाहिए बचड़े ने घवराहत में पूछा अगर तुम कभी भी सेर को देखो तो अपनी जगा पर टटकर खड़े हो जाओ और यह दिखाओ कि तुम जरा भी तरव हुए नहीं अगर वो ना जाए तो उसे अपनी तेज सींगे दिखाओ और खुरों को जमीन पर पठको अगर तब भी सेर ना जाए तो धीरे धीरे उसकी तरब बढ़ो और अंत में तेजी से अपनी पूरी ताकत के साथ उस पर हमला कर दो भैसों ने गंभीरता से समझाया ये तो पागलपन है ऐसा करने में मैं तो बहुत खत्रा है अगर सेर ने पलट कर मुझ पर हमला कर दिया तो बचला नराज होते हुए बोला बेटे अपने चारों तरफ देखो क्या दिखाई देता है भैसे ने कहा बचला घूम घूम कर देखने लगा उसके चारों तरफ ताकत वर भैसों का बड़ा सा छुन्ड था अगर कभी भी तुम्हें डर लगे तो ये याद रखो कि हम सब तुम्हारे साथ है अगर तुम मुसीबत का सामना करने की बचाए भाग खड़े होते हो तो हम तुम्हें नहीं बचा पायते हो लेकिन अगर तुम सहस दिखाते हो और मुसीबत से लड़ते हो तो हम मदद के के लिए ठीक तुम्हारे पीछे खड़े होंगे। बच्छडे ने गहरी सांस ली और अपने पिता को इस सीख के लिए धन्यवाद दिया। दोस्तों हम सभी की जिन्दगी में सेर हैं। कुछ ऐसी समस्याएं हैं जिनसे हम ड़ते हैं। जो हमें भगाने पर हार मानाने पर मजबूर करना चाहती हैं। लेकिन अगर हम भागते हैं तो यह हमारा पीछा करती हैं और हमारा जीना मुश्किल कर देती हैं। इसलिए उन मुसीबतों का सामना करिए। उन्हें दिखाईए कि आप उनसे डरते नहीं हैं। दिखाईए कि आप सचमुझ कितने ताकतवर हैं। और पूरे साहस और हिम्मत के साथ उल्टा उनकी तरफ तूट पड़िए। और जब आप ऐसा करेंगे तो आप पाएंगे कि आपके परिवार और दोस्त पूरी ताकत से आपके पीछे खड़े हैं। कहने का दात पर यह है कि दोस्तों अगर कुछ पाना है तो मुसीवितों को से लड़ना पड़ेगा और अगर आप लड़ना सुरू करते हैं तो आपके साथ पूरी ताकत के साथ आपके परिवार आपका समाच सब कुछ आपके साथ हो जाता है। लेकिन पहले शुरुवात आपको करनी पड़ेगी। इसके लिए प्रतिन सुबह साथे पांच बजे एक नई कहानी एक नई उमंग से करें दिन की सुरुवात तब तक के लिए छोटों से मिले प्यार और बड़ों से मिले असिर्वात और भगवान के सारे के साथ यही कहू और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और नई नई भितिन मोटीबेशनल इस्टोरी आपको पर टेक सुबह साथे पांच बजे मिलती रहे इसके लिए प्रेस बेल आइकन